नमस्कार बस्वकत आपका इंडिया वाइस देख रहे हैं आप मैं हूँ आपके साथ शिबम सोने हुमेश पाल हैत्यकान के मुख्या रूपियों में शामिल माफिया अतीक एहमद के फरार पुत्र असत समेत 5 शूटरों के खिलाफ शासन ने 5 लाख रूपे का इनाम खोश्चित कर दिया है अभी तक इन लोगों के खिलाफ धाई लाख रूपे का इनाम खोश्चित था पुलिस इनकी देश के कई राज्यों सहित पड़ोसी देश नेपाल में भी तराश कर रही है कटना के दो हफते से भी ज्यादा दिन बीच जाने के बाद भी इनका सुराग न मिलने पर इनके सिर पर धाई लाक रुपे के रखी गए इनाम को बढ़ा कर अब पांश लाक रुपे कर दिया गया यानि कि अतीक एहमत की गुर्गों का इन शार्प शूटर्स का जो भी सुराग बताएगा उसको पांश लाक का नाम दिया जाएगा तो पांश लाक का नाम घोशित किया गया है इसके साथ साथ असद एहमत जो की अतीक का बेटा है वो भी इसमें मुश्ट वांटेड आरोपी बन गया है उमेश पाल के हत्यारे कानून के लंबे हातों से बश नहीं पाएंगे चले चर्शाप पर आते हैं अशोक सिंग है प्रवक्ता समाजवादी पार्टी के इस वक्त हमारे साथ हैं जल्दी हमारे साथ पल्वी सिंग होंगे नेता भारती जननता पार्टी और दिलेप यश्वर्दन साब भी जल्दी हमारे साथ होंगे अशुक जी बहुत स्वागत है आपका इंडिया वाइस पर कैसे देखते हैं सर क्योंकि धाई लाख रुपए के इनाम को बढ़ा कर अब पांच लाख रुपए कर दिया सरकार ने करवाई हो इसक्रम में इतरह का इनाम भुषित किया जा रहा है करतार के दरब से एक ठीप हल है Bit. अब गैसे बाइब बन हो लगाना है सारे मांकीयां को कारवाई होनी सी हैं। ऑर जो फो रहा हुआ हैं हरि सारे मांकीयां के शीर्च法 कि बड़ी रहिव हु रहा है, ऑर इस बाइदा कि जन नहीं है उसक्रम कर दिदी है। अब आपको या भाजबाक प्रोका है आप लोग रहेंगी कि हम लोग हमिसा जातिवाद की बात करना है ठीक आपको इस ठीक नहीं मिलना असर आपको दुबारा हम कनेक्ट कर रहे हैं लेकिन फिलाल अतीक के जो गुर्गे हैं उनकी जो इनाम की राशी है उसको बढ़ा कर अब हैं उस पर 25,000 रुपे का नाम खुशीत किया गया है तो 5,000 रुपे का इनाम खुश्चित किया गया है तीक के गुर्गों पर वुमिशिपाल हत्याकान के अरोपियों पर जो जन पर इनाम खोश्चित थाईलाग का रेपोट अब देखिए उसके वाद चर्षा पर आते हैं अरे भाग लो जितना भागना है घुस लो चाहे जिस बीबिल में भले ही समाजाओ जमीन में या फिर बेशक निगल जाए आस्मा लेकिन अब शिरू हो गया है काउंडाउन काउंडाउन अतीक के गुर्गों का काउंडाउन उमेश्पाल हत्यकान में शामिल आरोपियों का काउंडाउन उमेश्पाल के परवार को मिलने वाले इंसाफ का और काउंडाउन यूपी पुलिस को जल्द मिलने वाली काम्याबी का क्योंकि यूपी में उमेश्पाल हत्यकान में शामिल अतिक के पाँच गुर्गों पर पूरे पाँच लाग का नाम घोशित किया गया है इनमें अतिक का डॉन बेटा असद एहमद भी शामिल है प्रागरास से लेकर काटमांडू तक भूशा रहा हुआ है क्या नेपाल में अंडरग्राउंड है थी कलार क्योंकि ये बड़ा स्वाल बार बार सामने आ रहा है फरागर शूटर्स अब पाँच लाग के नामी हो गए है नेपाल में शुपा है माफिया का बेटा असद एहमद हालांकि अभीता कि इन लोगों के किलाव ठाई लाक रुपे का अनाम खोशित था पुलिस इनकी तलाश को लेकर देश की कई राज्यों से पड़ोसी देश नेपाल तक में दविश्टे रही है खबर ये भी है कि भूटान में भी तलाश जा रहे हैं सत के सुरा सूत्रों के मुताबिक माने तो पिछले दो दूनों से नेपाल पुलिस का डेरा है नेपाल में पुलिस की दो टीमों के होने की खबर है पोकरा और आसपास की जगों पर असत की तलाशी हो रही है कि अपरादी बेखों को करके जिस तरह से प्रियाज राज दिन दहारे गोलियों की तरतड़ाहाट वमों की आवाज उसके बाद भारती जनता पार्टी की सरकार एक भी अपरादी पकड़ न सकी जबकि प्रशासन इनका सरकार भारती जनता पार्टी की जेल इनकी खूपिया इनकी इंटलिजेंस इनकी यह सब होते हुए भी अपरादी जेल में सड़यंतर रक्षते हैं और सरकार को भड़क नहीं लगती है इसे बड़ा फैलोर और क्या हो सकता है इनकी सिस्टप का फैलोर है भारती जनता पार्टी आज कहीं न कहीं उत्तर प्रदेश को बरबात करने में कोई कसर नहीं छोड़ा है अपरादियों का मन बढ़ा है क्योंकि इस तरह से कांड करने के बाद विखोग हो करके अपरादी घूम रहे हो और सरकार पकड़ नहीं पारी इससे बड़ी विखलता पोई नहीं हो सकती है दो हफ्ते से ज्यादा का समय बीच जाने के बाद आरोपियों का कोई सुराग न मिलने पर इनके उपर थाई लाग की रकम को बढ़ा कर पांच लाख रुपे कर दिया गया है पांच लाग का इनामी होने के बाद असद अतिक एहमत के परवार का सबसे बड़ा इनामी और यूपी का most wanted बन गया है अधिक एमित के बेटे पे इनामी राश्य बढ़ा दी गई है यह पुलिस की एक प्रक्रिया होती है कि यदि कोई भी वांटेट कर्मिनल है कोई भी वालचेत अपरादी है किसी अभियोग में यदि वह स्वैम सरेंडर नहीं कर रहा है किसी कारणवश पुलिस से बच रहा है दुबक रहा है तो उसको पकड़ने का ये पुलिस का एक पैतरा होता है और इसके माध्यम से पुलिस को कई बार सूचना मिल जाती है कि वो अपरादी कहां छुपा हुआ है और यहीं नहीं यदि भी ऐसे अपरादी सरेंडर नहीं करते हैं तो आगे चल करके उनकी संपत्त करते हैं और यहानूनी दाइरे में आता है तो इस पे कोई सवाल या निशान भी नहीं उठाय जा सकता है ऊसे में पुलिस का मानना है गुमेश पाल हत्यकान की हत्यारे कानून के लम्बी हातों से बहुत ज्यादा धूर नहीं है पुलिस को मीद्य कि जल्थी सबी आरोपी स्तिलाखों के पीछे होंगे और अपने किये जुर्म की सजा काट रहे होंगे विरो रिपोर्ट इंडिया वॉइस तो चलिए चरशा पर आते हैं हमारे साथ अशोक सिंग है प्रबक्ता समाजबादी पार्टी हमारे साथ दिलीप यश्वर्दन साब है राश्टितिक विश्षाग अशोक सिंग आप अपनी बात पहले पूरी कीजिए क्योंकि आपका आओडियो नहीं आ पा रहा था अभी तक का रुपी पकड़े नहीं गये हैं बाकी के और अब सरकार ने नाम की राश्व बढ़ा कर धाई से पांट श्लाग रुपे कर दिया है और अभी तक अपरादी जो मुक्ष अपरादी है तो पुलिस की पहुंच सितापी पूर है तो यह सरकार का पुली तरह से पहले हो रहे यह इस तरह की पुलिसक वारदात दखने वारदात होने थे बाद भी अगर अपरादी अथ्रकार पुलिस की प्रिस की पहुंच सितापना हो जाती है कि दारिस के बोनट से रखते चरापती जा रहे हैं कि इसमाक्टियों को द्वारा, इनके नाम है सनीज सिंग, रजनीज सिंग, इस तरह की करी लोग है, जिए चाठी बिसेस दिकर से आखते हैं, तो हमारे पार्टी का यह मानना है, कि फूरे इपरदेश में जो मार्डिया हैं के कि अपूंपर ईक शुल पर कर वाय। में प्रिक धार करना जरु भी दर्मवियंदय पर, सि यह दर्म मुझ segunda शॉच से । ने दिंग आपादा के भूल प्रिकाद कुछ थुआ हो हुआ है। दिलिब जी ऐसा सवाल बार-बार उठाती रहती है समाजवादी पार्टी की योगी राज में कुछ चिनित माफियां को टागेट करके उनके घरों को बुल्डोजर थे धोस्त किया जा रहा है जाती वात को लेकर इस तरह की काईरवेक की जा रही है कि अपरादी की तुसर कोई जात होती नहीं अगर ऐसा हो रहा है तो समाजवादी पार्टी जो बार-बार कहती है उसमें कितनी सच चाहिए और क्या वाकि में ऐसा होना चाहिए बंबर से लाए चार लोगों पर कारेवाई हो रही है तो इसका मतनब है कि मों लोग अपरादी विर्टी विजियों में सब्सक्राइब हैं है उन लोगों के अलावा और भी अप्रादी है जिनके ओपर भाती जिन्ता पार्टी को कारवाई करनी चाहिए जो सायद नहीं हो रही है और वो समाज के लिए कलंक है या समाज में उसकी वज़े से दुछ परवड़तियां फैल रही है प्रापार्टी पे कब्जा करका है अन कि खिलाव अगर सरकार कारवाही नहीं करेंगी तो क्या करेंगी अगर समाज बादी पार्टी की सरकार होती तो कि समाज बादी पार्टी ये काम होने देती और ऐसी घटना पर फुलिप कारवाही नहीं करती तो देखे समाज बादी पार्टी या कोई भी पोजिशन को जो वो सवाल खड़े करता है सवाल खड़े करना उसका राजिस्टिक घर्म है और उन सवालों में काफी हिस्तक कहीं कहीं सक्चाई भी होती है लेकिन हंड्रेट परसंट ये कह देना किसी समुदाय विचेश के खिलाब साचन और प्रिशाचन ये कारवाई कर रहा है मैं इस बात कर समरसं नहीं करता हूं सर्कार ने और भी लोग उपर कारवाई करी हैं ये कारवाईयां सही हैं कि नहीं है कि इस बात पर आवाज उतानी चाहिए जो घर गिराए जा रहे हैं जिन प्रॉपर्टी से बुल्डोजर चल ला है क्या वो कानूनी रूप से बने थे अ जानून के तायरे में खी गई है लेगन पर लुट्वी सिंग जो कह रहे हैं अशोक सिंग उसमें किती सच आए कि आप माफिया को टार्गिट कर रहे हैं जाती विशेश के आधार पार समुदाय के आधार पर बाकी कि जो आन्य माफिया उन पर काहिरवाई नहीं करते उन प पास्त में भी आपने देखा याइड विकास मिच्छा थे उनके वेव छे वर वुऌस के वेव पर कारेवाई हुई है तो यह सब बेपुनियाइड बातेropol tIS भाठोगे देखा जा रहा रहा है कौन माफिया है कौन बलत है कौन बलत चीजों में लिफ्ट है कौन अपराधी है उसी के हिसाब बल्ली सिंग इनाम पे नाम आप लगातर बढ़ाय जा रहे हैं क्योंकि देखिए 18-19 दिन हो चुके हैं 24 तारिक को आत्या हुई फरवरी में हुमेश पाल की और तब से लेकर अब तक दो अफ़ बदमाश के और असद के उनको गरफतार किया गया है उनके पूस्ताज किया जा रहा है यह लोग जगा बदल रहे हैं पुलिस अपनी कारवाई कर रही है और जल्दी ही उन लोगों को गरफतार कर लिया जाएगा ऐसा नहीं नहीं गरफतार होंगे देखिए वो भी अब रादी है तो वह भी शातर तरीके से काम कर रहा है पर हमारी यूपी की पुलिस भी कम नहीं है वो उस तरीके से पता कर रही है अभी रिसेंट्ली पता चला है कि नेपाल में शुपे होने की बात सामने आई है तो जल्दी ही वो पकड़े जाएंगे और सबके सामने कर रही है कि माफिया चाहिए कोई भी हो क्योंकि अपरादी की जातना पूछो अपरादी की जाती मजभ संप्रता कोई सा भी हो सकता है हर माफिया की उपर कैरवाई की जाती यह कि राज़ी अशुक से पूछो जी देखती है अभी मैंने आपको होली वाली घटना के लिए एक जांपल दिया था जोंसी में होली जिन गुह है गाडी की बोल्ट के रखती कुछ पजमास को द्वारास नरा सुचारादी की जाती है विरोष करने पर महिला की आख लिगाले जाती है और इस आदमी में होती है सवाल तो सब में खड़ा होता है आप कि लोगों के वो फो फॉट। करते हैं वे तो है जो इसने जगहने वार्दात को अंजाम देते हैं क्या इन्नों फिलास कारवाई नहीं होनी चाहिए अग्र प्रियागराज वाले मामले में सरकार जो कारवाई कर रही है पर होने जिये उसकर प्रदेशी तयाकों बिमाफिया किसी भी जाती धरंटम जहस्का लेकिन लेकिन जिवम जी देखिए अभी माननी मुकमंतिर जी के साथ दिए भूट बाजी दिनिजी का फोटो गायर होगाँ तब सवाल खड़े हो थी कि जाट बैट के इस तरह से मतलब ब कि जो शूटर्स थे शाथ शूटर्स उन शाथ साथ शूटर्स मैंसे किसी को भी योगी की पुलिस गरफतार नहीं कर पाई यह बैस दो का इंकाउंटर हुआ है असद का है कोई नहीं पता जो मुख्या रुपी तो सथ्या कांड के उनके गिरिबां तक पुलिस के हाथ अभी दूर है शाहिस्ता पर्मीन अतीक एहमत की बीबी 25,000 के नाम तो आपने खोशित कर दिया उसके उपर उसका एक का शूटर के साथ फोटो भी बाइरल हो रहा है उसके साथ उसके आं गई थी वह लेकिन उसका भी कोई पता नहीं है जो मुख्या रुपिया वो तो में दूर ह काईरवाえ हो रही है तो कृड़ू बंबाज की घर को गरा देते हैं जफर ए्मद की घर को गरा देते हैं और ये लोगों की घर को गरा वो नए अपरादी नहीं है शातिर अपरादी है कब से बुना करते आ रहे हैं तो पकड़े तो वो जरूरी जाएंगे और उस पर पूरी तरीके से यूपी पुलिस लगी हुई है जल्दी आपको यह सुचना मिलेगी कि वो पकड़े गए है दिली पिश्वरदन सर विकास कार की सरना हुई थी लोगों ने सरना कि देखे उत्तर प्रदेश में माफिया राज डॉन राज इसको पनपने दिया जाएगा लेकिन अत्रीक एहमत है तो क्या ही मानने कि विकास दुबे कोई छोटा डॉन था अत्तिक हमत बड़ा डॉन है बड़ा माफिया है इसका ज्या नेश्यूरल नहीं था यह प्लैंड था आप इनकाउंटर गुगर के अप्रादी को ता उसमें खतम कर दिया अप्रादी के साथ बहुत सारे राज भी खतम है तो वो राज जो खुल जाते तो पता नहीं कितने लोगों के नाम आ जाते सामने और हो सकता है उन्स नामों में क कहानी का खातमा था वो खतम कर दिया गया अतीक अहमत को भी गाड़ी पर पाने की बात अभी एक बाज़पा के सांसाथ उन्होंने बयान दिया था कि गाड़ी पलट जाएगी गाड़ी इसके पलट सकती है इसलिए अभी अनिल राजवर ने भी कह दिया सर अनिल राजवर है ये भाच्पा के तरफ चे स्टेटमेंट आया है अलाकि यह सरकार की बधानामी है और यह इसंट मदा और यह कर नहीं है सरकार की गतिविवजियों के भवश्यवाणी करना दे रहे हैं लेकिन रहे हम आप नहीं रोख सकते हैं और अतीक एहमद के ऊपर जो कारेवाहियां होनिया जो पकड़े नहीं जा रहे हैं इस बात का समर्सन मैं भी करता हूँ कि वह बहुत सातीर अपरादी थे उन्हें मारना कब है और मार के कहां भाग जाना है ताकि उन्हें जैसे आप बताए दिलिप सर की विकास दुबे के पी की यदुध सामजवादी पार्टी तो टुड़े हो गाया एक आतंग का डर खतम हो यह समाजवादी पार्टी का संद्राइब को रहता है ठीक है पर लभी जो इस तरह की बयान बाजी हो रही है उन नाव अभी बीजेपी के आपके सांसर थे मुझे नाम याद नहीं आ रहा उन्होंने अभी स्टेट्मेंट दिया था कुछ दिन पहले कहती केमत की गाड़ी पल सकती है गाड़ी बड़ी पलिट्ने की बाते यह सब गलत है और यह कानूनी रूप से उनको पकड़ा गया है जेल में है वो उन पर अपराथ साबित होगा तो कानी कानूनी रूप से कारवाई की जाएगी यह सब हवा की बाता है इसका मैं बिल्कुल भी समर्चन नहीं करती इस पकार के स्टेट्मेंट का लेकिन अशोक साब जब आप सवाल तो उठाते हैं इसका पुलिस्या कारवाई पे के अब तक 20 दिन हो गए क्यों नहीं पुलिस पकड़ पारी है पुलिस के हाथ अभी तक आरूपियों के गरिमां तक नहीं पहुशे हैं लेकिन आप से सवाल किया जाएगा कि भाई पन पे किसकी सरकार में थे तो आप कुछ कहते नहीं आप इंदर उदर की बात दे करने लगते हैं अभी जी इसी पत्री लेडेश में जो बीएस्पी की सदस्ट आपको पता हो गए इसका और हमारे राश्टी देश मानने अगले सियादो जी में अधी कहमत को मंच पे भी जड़ा नहीं देती है याद होगा मंच पे उचड़गे तो उसको मंच उगा दिया तो इसकी अगले सियादो जी इसा पेयर पॉलिटिक्स करने वाले लोग बहुत स्कम है राश्टी तो किसी भी माफिया को ये 2017 में हो ये 2022 में हो किसी को टिकट नहीं दिया हु अब आश्टी जन्ता पाटि को 22 मंत्री है इसमें बर्कमाल योगी सरकार में 25 मंत्री है इनके ओपर भाहत ज्यांकर अपरागे मुतर्मे है इसमें आजिए अगर इस तरह से एंपे मिले कोट में योगी सरकार आजम खान और अजला आजन और इस तरह की पिपक्षि कजायको कि और मंत्री की का बगूतौाना चाहिए यह वार्य सब्सक्य को नहीं है इससे इत्यास विश्कमाफियान को अश्रे नहीं है तक कौन सी नहीं बात है सब हमाई राजमें पने पे थे बीजेपी के राजमें पर अपने हैं तरह कोई मापी हमारे राज्चे तेजिए अधिका नहीं पिया नहीं किसी पूर्चर देते हुए अधिकास दुबे की पत्नी जला पंशात अध्रक्ष का शुनावड़े उसको भी टिकेट देने वाले आप थे कोई अपरात्जी है कोई माफिया थे समाजवादी पार्टि कभी उसको फोर्च में करने काम साथ की नहीं एप स Protech लें जो कारिबाई हो रही है सरकार की तरफ से की जिससे धाधर बर्डोसर एक्षिन हो रहा है दो लोगा के एंठार हो गए इसको सही ठराते हैं तो इस देश के कानूं के साथ से इसी भी अपरादी को सजा होना चीए कानूं संब्सक्रादी आप इस तरह का जो पलवी सिंग अशुक जी कह रहा है कि कोई भी अपरादी है किसी ने अगर बं भी चलाया जान लेली किसी की तो आप उसे विदी सम्मत कायरिवाई कीजे उसके साथ जेल पहुंशाये फासी दीजे लेकिन यह एंकाउंटर कर देना घर पर बुल्डोजर चला देना यह ठीक नहीं है निया संगत नहीं है मेडम देखिए उमेश पाल जी के केस में क्या हुआ ओपिनली उन्होंने धड़ा धड़ा गोलियां चलाई और दिन धाड़े मारा है और इसके बाद रही बात इसकी बात बुल्डोजर का बुल्डोजर जो भी चलाय जा रहा रहा है माफियाओं के उपर ही चलाय जा रहा है आम को कोई नुक्सान नहीं पहुंच रहा है और गलत काम करेगा उसके साथ गलत तरीके से पेश आया जाएगा यह जो पांच लाग का इनाम की राशी बढ़ा दी है इसका कुछ वाकिए में परेडाम मिलेगा या फिर सरकार को और सक्ती से इनकी खोश्विन करने चाहिए तलाश्य बेंतेस करना चाहिए देखे मेरा अपना वर्जन है कि सरकार जब इनाम बढ़ाती है तो वो अपनी अयोगता को थाबित करते हैं कि हम नहीं ढूंड पा रहे हैं अब पब्लिक ढूंड के थे अब पब्लिक कहां से ढूंड करके देगी तो ये सरकार ने बढ़ा दी इनाम की रासी इसका मतलब सरकार ने ये मान लिया हम उसको नहीं पकड़ पा रहे हैं और शायद नहीं पकड़ पाएंगे इसलिए कोई हमें ढूंड के तो हम उसको पकड़ के लिए आएंगे और ढूंडने वाले को 5,000,000 उसके इनाम दिया जाएगा तो इनाम पढ़ा थे ना बहुत शुक्रें सरा आपका चर्चा में शरीक होने के लिए दिलिप जी अशुक्ची आपका शुक्रिया पलवी सिंग आपका शुक्रिया चर्चा में शरीक होने के लिए इसके साथ आमारे इस खास पेशकेश में अतना है खबर लगाता है अर्शारी है